हे स्टूडेंट्स, तो हमने अपने लास्ट लेक्चर में अर्थ की यूनिकनेस के बारे में पढ़ा था। इस लेक्चर में हम अर्थ के एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले बच्चों, आपको आपकी नोटबुक वर्क के बारे में थोड़ी सी गाइडलाइंस दे दें। अभी तक आप फर्स्ट लेक्चर अटेंड कर चुके हो, तो आपको क्या करना है, आपको एक फेयर नोटबुक बनानी है, क्योंकि जब आप स्कूल वापस आओगे प्रोबेबली कुछ मंथ्स बाद, after this Covid pandemic ends, तो आपको न्यू वर्क नहीं कराया जाएगा, वही नोटबुक आपकी फाइनल नोटबुक के लिए कंसिडर की जाएगी। और बच्चों, आपको पता है कि हमारे सीबीएसई के सिस्टम में we have marks for notebook also, तो नोटबुक्स के भी आपको मार्क्स मिलने वाले हैं, तो आपको अपनी नोटबुक बहुत अच्छे से मेंटेन करनी है। तो फर्स्ट लेक्चर में आपने हो सकता है अपनी नोटबुक वर्क नहीं शुरू किया हो, उसके लिए एक बार फिर से गाइडलाइंस मैं दे देती हूँ। आप अपनी नोटबुक, फ्रेश नोटबुक आप लेंगे, उसमें हेडिंग डालेंगे चैप्टर टू आर अर्थ। उसके बाद जो लाइंस मैं आपको मार्क कराऊंगी बुलेटिन्स बना के, बुलेटिन्स क्या होता है बच्चों, फॉर एग्जाम्पल ये आपका पेज है, ओके, यहाँ पे आपने हेडिंग डाली चैप्टर टू आर अर्थ, यहाँ पे आप डालना लेक्चर वन, ठीक है, यहाँ आप डालोगे लेक्चर वन, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आप ऐसे स्टार्स बना सकते हो, स्टार्स बना के आपको इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स लिखते जाने हैं। अगर कोई इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होगा तो वो भी मैं आपको यहीं पे लिखवा दूंगी, ठीक है। जैसे आपके फर्स्ट लेक्चर के लिए आपको फर्स्ट पॉइंट ये लिखना है, इट की जगह आपको क्या लिखना है, अर्थ, ठीक है। This is your first point, earth is the only planet on which life exist. उसके बाद उसके बाद आपको लिखना है ये वाली सेंटेंस, सेकंड पॉइंट, ठीक है। फिर आपको लिखना है three quarters of earth surface is covered with water and one quarter is covered with land, ये थर्ड पॉइंट, ठीक है। ये थ्री पॉइंट्स आपको फर्स्ट लेक्चर के लिए लिखने हैं, ओके। अब सेकंड लेक्चर हम शुरू करते हैं, अर्थ्स एटमॉस्फेयर। बच्चों डरो मत, अभी आप थर्ड क्लास में आए हो तो आपकी नोटबुक वर्क का पैटर्न पिछली क्लास से डिफरेंट होने वाला है। पिछली क्लास में मैम ब्लैक बोर्ड पे लिखती थी, आप उसे नोट डाउन कर लेते थे, बट अब आप थोड़े बड़े बच्चे हो गए हो तो आपको इस टाइप्स में वर्क करना है। कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आपको पेज पे हेडिंग डालनी है आर अर्थ चैप्टर टू, फिर फर्स्ट पॉइंट ये लिखना है, सेकंड पॉइंट ये लिखना है और थ्री थर्ड पॉइंट ये लिखना है। क्लियर बच्चों? अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो आप ग्रुप में पूछ सकते हैं।
नेक्स्ट बच्चों, आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज का लेक्चर है अर्थ्स एटमॉस्फेयर। तो आप साइड में हेडिंग डालोगे L two, L two means lecture two, ठीक है। और देखिए पढ़ते हैं। Earth is covered by a layer of gases. बच्चों लेयर क्या होता है? For example this is my hand, okay. अब मैंने जैसे आपने देखा अपने हैंड को अपने दूसरे हैंड से अभी कवर कर लिया था, तो वो क्या बन गया, एक लेयर बन गया, लाइक this. ओके चिल्ड्रन, तो लेयर्स क्या होते हैं, वो एक दूसरे पे, अ, कवर करने वा-, एक दूसरे को कवर करने वाली, अ, आप लेयर्स कह सकते हो, ठीक है। जैसे ये फर्स्ट लेयर है, मान लो ये फर्स्ट पेज मैंने इस पे कवर किया तो ये फर्स्ट लेयर, फिर ये इस पे सेकंड लेयर। आपने लेयर केक भी देखा होगा, उसमें बहुत सारी क्रीम की लेयर्स होती हैं, परतें जिसे आप कहते हो, ठीक है। तो अर्थ का सरफेस भी, अर्थ जो भी है, अर्थ भी कवर्ड है गैसेस के लेयर से। और कौन-कौन सी गैसेस हैं बच्चों, अपनी बुक में मार्क कर लेंगे, nitrogen, oxygen and carbon dioxide. ये कौन-कौन सी गैसेस हैं? Nitrogen, oxygen and carbon dioxide. Next है बच्चों वाटर वेपर। वाटर वेपर क्या होता है? ये भी वाटर का गैसियस फॉर्म है। आगे जब आप फॉर्म्स ऑफ मैटर पढ़ोगे तब आपको पता चलेगा वाटर वेपर को आप सिंपल लैंग्वेज में भाप कह सकते हो, ठीक है। जो अर्थ सरफेस पे, अ, नदियों में, समुद्रों में जो पानी होता है वो इवापोरेट हो जाता है, वो भाप बन के हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में चला जाता है। इसके अलावा बच्चों क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स। अब ये डस्ट पार्टिकल्स कहाँ से आते हैं? They are, they come.